फर्स्ट phase में 43 सीटों पे चुनाव संपन्न हो चुका है और काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों ने वोट किया है, ठीक है। वोटिंग परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब ये बढ़ता हुआ वोटिंग परसेंटेज क्या दर्शाता है ये आप लोग भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है, कि हवा किसके फेवर में चल रही है। सेकंड phase में 38 सीट पे चुनाव होना है। अभी हम लोग आगे वीडियो में कुछ हॉट सीट्स पे चर्चा करेंगे, क्या संभावनाएं बन रही है कौन सी पार्टी के लिए, ठीक है। वीडियो इतनी लंबी मैं जनरली बनाता नहीं हूँ, लेकिन ये वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है तो बियर करिएगा थोड़ा इसके साथ आप लोग, ठीक है। जो लोग चैनल पर नए हैं आप लोग सब्सक्राइब करिए और रिक्वेस्ट होगा जो लोग वीडियोस लगातार देखते हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए ताकि वीडियोज़ की रीच बढ़ सके, ठीक है। तो अड़तीस सीटों का मामला है और लगभग पंद्रह सीट सोलह सीट पिछली बार भाजपा ने इन अड़तीस सीटों में निकाला था, ठीक है। इस बार देखते हैं क्या परफॉर्मेंस रहता है। और जेएमएम भी यहाँ पे अच्छा लड़ी थी पिछली बार। पिछली बार जैसा कि आप जानते हैं जेएमएम ने तीस सीट, भाजपा पच्चीस, आरजेडी भी एक सीट निकाल ली थी सत्यानंद भोक्ता वाला। कांग्रेस को सोलह सीट आया था और सबसे इंटरेस्टिंग कांग्रेस की सीटें हैं। सोलह सीट को रिटेन कर पाना कांग्रेस के लिए इस बार बहुत बड़ी चुनौतीपूर्ण वाली बात हो जाएगी, बहुत बड़ी चुनौती है सोलह सीट फिर से ले आना, क्योंकि जितने भी करप्शन के मामले इस बार हुए हैं, जो नेता पकड़े गए हैं, जो नोट के बंडल पकड़े गए हैं, वो सब कहीं ना कहीं कांग्रेस के विधायकों के यहाँ ही और कांग्रेस से जुड़े नेताओं के घर में पकड़े गए हैं, ठीक है। आलमगीर आलम एग्जाम्पल एक साहू थे, वो सारा एग्जाम्पल आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। आजसू सिर्फ दो सीट जीती थी पिछली बार, तो मुझे लगता है कि इस बार दो से चार हो जाएंगे, कुछ तो बढ़ेगा, दो से तीन चार पाँच कुछ भी ये लोग हो सकते हैं, तो घटेंगे नहीं, बढ़ेंगे डेफिनेटली। आजसू को यहाँ से फ़ायदा होगा। जेवीएम जो कि अब विलय हो चुका है भाजपा में, तीन सीट जेवीएम भी जीत गई थी। एनसीपी कमलेश सिंह एक सीट वो भी जीत गए थे और इस बार कमलेश सिंह भी भाजपा के साथ है और वो अपनी सीट हुसैनाबाद से निकाल भी लेंगे। दो इंडिपेंडेंट भी जीत गए थे, निर्दलीय कैंडिडेट भी दो जीते थे और इस बार भी दो से तीन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट फिर जीतेंगे। अब वो कौन होते हैं देखना दिलचस्प होगा, लेकिन डेफिनेटली निर्दलीय प्रत्याशी भी जीत सकते हैं। और एक शायद आपका कोडरमा से सुहानी गुप्ता करके नाम है, बहुत नाम उनका चल रहा है, हो सकता है कि वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट वहाँ से अपनी सीट निकाल लें। जैसा रिस्पॉन्स लोग बता रहे हैं मैं उस बेसिस पे बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी आगे वीडियो में हम लोग कुछ हॉट सीट की चर्चा करेंगे। वीडियो अंत होने के बाद आप भी कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और जिन सीट्स पे मैं जो भी बात बोलूँगा, ठीक है, आपकी क्या राय है, अगर आप उस आप उस विधानसभा से बिलोंग करते हैं तो आप अपना जो भी आपका एनालिसिस है कमेंट सेक्शन में जरूर। और कुछ हॉट सीट जो इस बार बहुत इंटरेस्टिंग है हम लोग उस पर चर्चा कर लेते हैं। साहिबगंज डिस्ट्रिक्ट की अगर बात की जाए तो साहिबगंज में जो जो कॉन्स्टिट्यूएंसी पड़ती है मैक्सिमम पिछली बार उसमें मैक्सिमम क्या सिर्फ एक सीट छोड़ करके बाकी सभी सीटों पर जेएमएम का कब्जा रहा है, ठीक है। इस बार भी राजमहल सीट पे ऐसा माना जा रहा है कि शायद अनंत ओझा फिर से बीजेपी की ये सीट को रिटेन कर लेंगे, ठीक है। अब क्या होता है वो देखने वाली बात होगी। इंटरेस्टिंग क्या है कि बोरियो जो कि पिछली बार जेएमएम के साथ ये सीट गया था, इस बार लोबिन हेम्ब्रम यहाँ से हैं और बीजेपी से इन्होंने पर्चा भरा है। आप सब जानते हैं लोबिन हेम्ब्रम किसी परिचय के मोहताज तो है नहीं। साथ ही साथ पिछली बार जब ये जीते थे जेएमएम के टिकट से तो सत्रह से अठारह हज़ार का इनका मार्जिन था, ठीक है, सत्रह से अठारह हज़ार। तो इसलिए ये भी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इस बार बोरियो में क्या होता है। और बोरियो मेरे हिसाब से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और हॉट सीट बन गया है because of Lobin Hembrom. यहाँ पे भी लोगों की नज़रें ज़रूर रहेगी, ठीक है। बोरियो के बाद बरहेट, बरहेट में वैसे कोई मुकाबला मुझे दिखता नहीं है अभी, क्योंकि खुद वहाँ से हेमंत सोरेन खड़े हैं और पिछली बार जो मार्जिन था हेमंत सोरेन का वो पच्चीस हज़ार से ज़्यादा था, पच्चीस हज़ार प्लस सीटों से ये जीते थे, ठीक है। लेकिन इस बार इनके जो प्रस्तावक हैं मंडल मुर्मू, पीएम मोदी भी अपनी रैलियों में मंडल मुर्मू का नाम बार बार ले रहे हैं, ठीक है। मंडल मुर्मू के बारे में भी आदिवासियों को ज़रूर जानना चाहिए, सिद्धू कानू के वंशज है वो, ठीक है, और काफ़ी उनका भी प्रभाव है उस क्षेत्र में। और इस बार मंडल मुर्मू हेमंत सोरेन के विरुद्ध है और उनके पास बहुत सारे कारण हैं हेमंत सोरेन के विरुद्ध जाने के, उनके पास बहुत सारे कारण हैं। अगर कोई भी आदिवासी है, अगर वो थोड़ा सा जागरूक हो जाता है, थोड़ा पढ़ लिख लेता है और अगर उसको अपने अस्तित्व से, अपने कल्चर से प्रेम है, ठीक है, अगर वो आदिवासियों की चिंता करता है तो ऑटोमेटिक अभी के सिचुएशन में वो जेएमएम और कांग्रेस का विरोधी हो ही जाएगा। लेकिन जिसके जहन में गुलामी और उस तरह की मानसिकता के जो लोग हैं और बिल्कुल जिनका विकास हुआ ही नहीं है, आप उनको कुछ भी कह लीजिए, उनको सिर्फ तीर धनुष दिखाई देता है, ठीक है। और मैं साहिबगंज में क्यों बात कर रहा हूँ मंडल मुर्मू की, क्योंकि यहाँ पे बांग्लादेशी घुसपैठ वाला मुद्दा सबसे ज़्यादा हावी है। और जिन लोगों को लगता है कि ऐसा कोई मुद्दा नहीं है, तो हो सकता है कि वो जानबूझ करके अनजान बन रहे हैं। आप साहिबगंज, पाकुड़, इन सब जगहों पे जाइए, आपको ये चीज़ फील हो जाएगा, ठीक है। बांग्लादेशी घुसपैठिया यहाँ पर बहुत बड़ा फैक्टर है, ठीक है। अब बहुत सारे लोग इस वीडियो में ही बोलेंगे कि केंद्र में सरकार बीजेपी की है तो वो क्यों नहीं रोक रहे हैं। तो ये बांग्लादेशी घुसपैठ कोई पाँच दस साल की बात नहीं है, केंद्र में सरकार 2014 से है, ठीक है, और घुसपैठ बहुत पहले से होता चला आ रहा है। और दूसरी बात आपको बता दूं कि पाकिस्तान के पास जो बॉर्डर है, क्योंकि बहुत सारे लोग मूर्खतापूर्ण बात करते हैं, उनको जवाब देना भी ज़रूरी है। देखिए, पाकिस्तान और जो हमारा वेस्टर्न बॉर्डर है, वहाँ पे जो फेंसिंग की गई है वो ठीक से की गई है, और बॉर्डर बहुत ज़्यादा, मैं क्या बोलूँ, जो वहाँ का ज़मीन है, जो वहाँ का ज्योग्राफिकल कंडीशन है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक वाला नहीं है, ठीक ठाक है, इसलिए वहाँ पे फेंसिंग कर दी गई है। वहाँ जवान तैनात रहते हैं, अगर कोई अंदर घुसता है तो बहुत बार आपने सुना होगा कि इनकाउंटर बॉर्डर पे ही हो जाता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप बांग्लादेश का बॉर्डर देखेंगे तो बांग्लादेश और भारत का बॉर्डर बहुत पोरस है, बहुत ज़्यादा। उसके बाद ज़मीनी बॉर्डर ही नहीं है, बहुत लंबा आपको जंगल देखने को मिलेगा, नदियाँ देखने को मिलेगी, और हर जगह जंगल और नदी पे आप बीएसएफ के जवान को खड़ा नहीं कर सकते, और हर जगह फेंसिंग भी नहीं है।
तो वहाँ से बहुत ही सुगमता के साथ जो इनफिल्ट्रेटर्स हैं वो आराम से नदी के रास्ते, जंगल के रास्ते छुप छुपा के घुस जाते हैं, ठीक है। और अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो बीएसएफ है, जो भी वहाँ पे चेक पोस्ट है, बहुत बार ऐसा न्यूज़ आया है कि वहाँ पे शूटिंग भी हुआ है, शूट किया गया है, जो लोग अंदर घुसते हैं उनको गोली मारी जाती है। तो ये जो अभी झारखंड का जो एक प्रॉब्लम बना हुआ है रोहिंग्या वाला और ये बांग्लादेशी वाला, ये अभी का बना हुआ नहीं है, ये बहुत पहले से है। वो लोग बस चुके हैं, अपनी बस्ती बस बसा चुके हैं साहेबगंज में, पाकुड़ में, और अब जो लोकल्स और ख़ास करके आदिवासियों को वो लोग परेशान भी कर रहे हैं, उन पर हावी हो रहे हैं, ठीक है। बाकी आदिवासी की ये सारी चीज़ें आदिवासियों को ही सोचनी है। तो बरहेट सीट को मैं हॉट सीट नहीं मानूंगा क्योंकि यहाँ पे आराम से हेमंत सोरेन जी निकाल लेंगे अपनी सीट, ठीक है, यहाँ कोई दिक्कत होने वाला है नहीं। बाकी और देखिए इधर लिट्टीपाड़ा वगैरह ये सब कोई बहुत ज़्यादा इसमें चर्चा करने वाली बात है नहीं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक महेशपुर का सीट आप देखिए, स्टीफन मरांडी, ठीक है, ये स्टीफन मरांडी है यहाँ पे और फिर से शायद जीत भी जाएंगे, किसी काम के नहीं है, ठीक है। अनुभव बहुत है इनके पास, एक्सपीरियंस बहुत है, पुराने नेता है, लेकिन अब सिर्फ मैं क्या बोलूँ, बिल्कुल निष्क्रिय हो चुके हैं, ठीक है। कोई आप कभी इनको एक्टिव नहीं देखेंगे स्टीफन मरांडी, लेकिन लगातार जीत रहे हैं महेशपुर से। दुमका, दुमका का जो शिकारी पारा जो क्षेत्र है, यहाँ पर देखिए एक तरफ आलोक सोरेन और परितोष सोरेन है। यहाँ पे देखिए क्या होता है, नाला का सीट इंपॉर्टेंट है और नाला में भी मुझे लगता है कि रविंद्रनाथ महतो शायद अपनी सीट को ये फिर से रिटेन कर लेंगे, बचा लेंगे। स्पीकर रहे थे तो मैं नाला तो गया नहीं हूँ, जो लोग वहाँ के हैं अगर कोई लोग मेरे साथ जुड़े हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इन्होंने कैसा काम किया है नाला में रविंद्रनाथ महतो ने, ठीक है। स्पीकर रहे तो ज़रूर कुछ उन्होंने एक्स्ट्रा काम किया होगा। अब ये एक बहुत ही हॉट सीट है जामताड़ा का और यहाँ से है IRFANANSARI और इनके विरुद्ध है सीता सोरेन, ठीक है। तो ये अगेन एक बहुत ही ज़्यादा हॉट सीट है और IRFANANSARI हमेशा न्यूज़ में रहते हैं, न्यूज़ मेकर हैं झारखंड में, हमेशा न्यूज़ में रहते हैं और बहुत ज़्यादा बोलने की वजह से इस बार थोड़ा ये प्रॉब्लम में भी फंसे हैं, ठीक है। सीता सोरेन को लेकर के बहुत अभद्र और ओछी बात इन्होंने बोली है और बहुत लोग बोल भी रहे हैं कि चलिए ठीक है, पार्टी पॉलिटिक्स अपनी जगह है, लेकिन चूंकि परिवार की है, शिबू सोरेन की बहू है, तो फैमिली की तरफ से भी कोई बयान आना चाहिए था, लेकिन सबने इग्नोर कर दिया। यानी कि अगर आप दल के साथ हैं तो ही आप दिल में हैं, अदरवाइज़ कोई रिश्ता नाता कोई मायने नहीं रखता है, आपको साइड कर दिया गया है, ठीक है। सीता सोरेन भूलना नहीं चाहिए हम लोगों को, ये दुर्गा स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की वाइफ है, ठीक है। और इनकी इनको लेकर के अभद्र टिप्पणी तो की ही IRFANANSARI ने, इनकी बेटियों को लेकर के भी बहुत कुछ बोला है, ठीक है ना। बाकी देखिए यहाँ पे क्या होता है, लेकिन ये सीट अगेन बहुत हॉट सीट है जामताड़ा की। दुमका सीट भी हॉट सीट आप बोल सकते हैं, लेकिन दुमका से भी बसंत सोरेन अपनी सीट को रिटेन कर लेंगे, बचा लेंगे। सुनील सोरेन चूँकि यहाँ से एमपी भी रह चुके हैं, मुझे लगता है कि अगर लुइस मरांडी को भाजपा अपने साथ बना के रखती और लुइस मरांडी को यहाँ से टिकट दिया जाता सुनील सोरेन की जगह पे, तो शायद फाइट अच्छा होता, मुझे ऐसा लगता है। बाकी जो दुमका के हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
कि क्या वस्तु स्थिति है। मैं तो बाहर से देख के बोल रहा हूँ, आप लोग वहाँ रहते हैं, आप ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे, ठीक है। लेकिन मुझे लग रहा है बसंत सोरेन को दिक्कत यहाँ पे नहीं होगा, बहुत कंफर्टेबली आराम से ये यहाँ से अपनी सीट निकाल लेंगे। और जामा में लुइस मरांडी को दिया गया है टिकट, ठीक है। इनके विरोध में सुरेश मुर्मू है। ये इंटरेस्टिंग फाइट होगा, इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी है। रिजल्ट के दिन ही पता चलेगा कि क्या होगा। अब आते हैं अपनी जो मेरी विधानसभा की सीट है जरमुंडी, ठीक है। बादल पत्रलेख यहाँ पर मंत्री भी थे, अंत समय में मंत्री पद छीन लिया गया, उसका भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। और इनके खिलाफ है देवेंद्र कुंवर, कैंडिडेट मैं क्या बोलूँ कि बहुत ज़्यादा फेवरेट कैंडिडेट नहीं है, लेकिन फिर भी बादल पत्रलेख का जैसा परफॉर्मेंस है, ठीक है, ऐसे ये व्यक्ति लोगों के बीच जाते रहते हैं, एसेसेबल है, सबसे मिलते हैं, ठीक है, वो सब सारी चीज़ है। लेकिन चूँकि आप मंत्री भी रहे थे तो कुछ काम भी होना चाहिए था, उस हिसाब से कुछ काम हुआ नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी फाइट है, लेकिन मुझे यहाँ से लग रहा है कि शायद देवेंद्र कुंवर इस बार रांची पहुँचने वाले हैं विधानसभा, ठीक है। बाकी क्या होता है तो रिजल्ट के दिन पता चलेगा, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं जरमुंडी में बीजेपी को एज है, ठीक है। और ये एक सीट इंडियन नेशनल कांग्रेस यहाँ से लूज़ करेगी। मधुपुर में भी बहुत ही इंटरेस्टिंग फाइट है। गंगा नारायण उपचुनाव में भी हारे थे हाफिजुल अंसारी से, और इस बार फिर से चुनाव लड़ रहे हैं, ठीक है। हिंदू मुस्लिम वाला थोड़ा सा वहाँ मामला बन गया है, क्योंकि हाफिजुल अंसारी ने एक बयान दिया था कि मैं हिंदू का वोट खरीद लूँगा, ठीक है, मुझे पच्चीस से तीस हज़ार वोट चाहिए हिंदुओं के और वो वोट मैं खरीद लूँगा। तो इस बयान के बाद थोड़ा सा माहौल वहाँ पे गर्म हुआ है, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या होता है, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में सवर्ण और बनिया समाज और बाकी समाज का वोट भी हाफिजुल अंसारी को मिलता है, तभी ये जीतते हैं, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या होता है। सबसे ज़्यादा हॉट सीट सेकंड phase का अगर कोई है तो वो है sarath की सीट, सबसे ज़्यादा हॉट सीट ये बनी हुई है। यहाँ से अगेन IRFANANSARI की तरह एक न्यूज़ मेकर RANDHIRSINGH हमेशा न्यूज़ में रहते हैं, और जेएमएम की तरफ से इस बार टिकट मिल गया है उदय शंकर सिंह को, यानी कि चुन्ना सिंह को, ठीक है। अब ये नेता पॉपुलर है, ये पहले भी नेता मंत्री रह चुके हैं, विधायक सांसद भी रह चुके हैं। RANDHIRSINGH ने पहली बार भाजपा का कमल sarath विधानसभा में खिलाया था और दो बार से वो जीत रहे हैं। इनके बारे में एक चीज़ पॉपुलर है कि बहुत ये खर्च करते हैं, पैसे बहुत खर्च करते हैं लोगों के बीच में, हर एक वर्ग के लोगों के बीच में इनकी पॉपुलैरिटी है, सबके घर जाते हैं, ठीक है, काम करते हैं, मतलब पॉपुलर नेता है उस क्षेत्र में। और दूसरी तरफ उदय शंकर सिंह, ये भी पॉपुलर है, ठीक है, ये भी लोगों के बीच में रहते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जेएमएम से इनको इस बार पहली बार टिकट मिला है। ये निर्दलीय लड़े हैं, भाजपा से भी इनको टिकट मिल चुका है, लेकिन जीते नहीं हैं। और सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन जो बनेगा उदय शंकर सिंह का वो जेएमएम के साथ ही बन सकता है, और इस बार उनको जेएमएम ने टिकट दे दिया है, ठीक है। तो जेएमएम ने टिकट देने से होता क्या है कि मुस्लिम वोट पूरा पूरा आपको मिल जाता है, ठीक है, वो कहीं नहीं जाने वाला मुस्लिम वोट। आदिवासी वर्ग का एक बहुत बड़ा वोट है जो कि आपको मिलेगा उदय शंकर सिंह को। सवर्ण वोट में कितना ये सेंध लगा पाएंगे ये डिसाइड करेगा कि उदय शंकर सिंह जीतते हैं या फिर हारते हैं।
और सवर्णों में भी इनकी अच्छी पकड़ है, ठीक है ना। इसलिए ये सीट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा हॉट बना हुआ है sarath विधानसभा सीट, ठीक है। बाकी रिजल्ट जिस दिन आएगा सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। लास्ट टाइम जो चुनाव हुआ था तीस हज़ार के मार्जिन से RANDHIRSINGH जीते थे, तीस हज़ार, क्योंकि ओबीसी वोटर्स का पूरा आशीर्वाद इनको मिलता है और ओबीसी का आशीर्वाद जिस कैंडिडेट को मिल गया उसको जीतने से कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। और बीजेपी के मैक्सिमम कैंडिडेट पे, बीजेपी मैक्सिमम सीटों पे आप देखेंगे कि ओबीसी के बदौलत ही जीत रही है, ओबीसी का फुल आशीर्वाद बीजेपी को मिल रहा है, ठीक है। देवघर की सीट यहाँ पे आरजेडी से सुरेश पासवान है और बीजेपी से नारायण दास हैं। बहुत ही ख़राब इनका यहाँ पे परफॉर्मेंस है। मैं चूँकि देवघर से भी बिलोंग करता हूँ तो बहुत सारे लोगों से मैंने वहाँ बात की है और मैक्सिमम सवर्णों से बात की है। और जब सवर्ण इनके विरोध में है, क्योंकि सवर्ण को बीजेपी का वोटर माना जाता है, लेकिन जब सवर्ण समाज ही इनका विरोध कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि इनकी क्या पोजीशन होगी। तो सुरेश पासवान का चांस इस बार अच्छा बन रहा है, ठीक है। सुरेश पासवान का चांस आरजेडी से देवघर में डेफिनेटली बन रहा है। बाकी देखते हैं नारायण दास अगर अंत समय में, क्योंकि मोदी जी की रैली भी हुई थी तेरह तारीख को, रैली से अगर कुछ प्रभाव पड़ता है, कुछ लोग अगर टर्न अराउंड होते हैं तो हो सकता है इंटरेस्टिंग हो फाइट, लेकिन अभी सुरेश पासवान वहाँ पे हंड्रेड परसेंट हावी है। अगेन एक हॉट सीट है पोड़ैयाहाट की, बहुत ज़्यादा ये इंटरेस्टिंग हो गया है। यहाँ से प्रदीप यादव विनिंग कैंडिडेट है, जेवीएम से जीते थे पिछली बार, कांग्रेस से इस बार टिकट मिला है और अपोजिट में है देवेंद्र नाथ सिंह। अब ये सीट इंपॉर्टेंट क्यों है और क्यों इंटरेस्टिंग हो गई है, क्योंकि मोहन यादव, मोहन यादव आप सब जानते हैं कि ये एमपी के सीएम हैं, यादव कम्युनिटी से हैं और पोड़ैयाहाट में यादव बहुल एरिया है। तो मोहन यादव वहाँ जाकर के कैंप किए थे, वहाँ पर जाकर रैली किए हैं, ठीक है, और यादवों को अपने सपोर्ट में लेने का उन्होंने प्रयास किया। तो कितना असर होगा, कितना यादव मोहन यादव से इंस्पायर होकर के बीजेपी को वोट करेंगे, उस पर डिपेंड करता है देवेंद्र नाथ सिंह विधानसभा पहुँचते हैं या फिर नहीं पहुँचते हैं। अगर यादव समाज मोहन यादव को इग्नोर कर देता है, उनको फ़र्क नहीं पड़ता है, तो हंड्रेड परसेंट प्रदीप यादव यहाँ से जीत रहे हैं, कोई नहीं रोक रहा है, ठीक है। वो तो रिजल्ट के दिन ही पता चलेगा। वैसे मोहन यादव भी अब बहुत पॉपुलर फेस धीरे धीरे यादव कम्युनिटी के बनते जा रहे हैं, ठीक है। गोड्डा, गोड्डा में संजय प्रसाद यादव और अमित कुमार मंडल, तो अमित कुमार मंडल युवा हैं, बाकी देखिए बहुत ज़्यादा आइडिया है नहीं, गोड्डा वाले बताएंगे क्या हो सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है कि शायद अमित कुमार मंडल ये सीट निकाल लेंगे, ठीक है। महगामा में दीपिका पांडे सिंह है और अशोक कुमार भगत है। अंत समय में इनको कृषि मंत्री बना दिया गया था, हो सकता है कुछ इम्पैक्ट इसका ज़रूर पड़ेगा, ठीक है। तो एक सीट कांग्रेस जो मुझे लग रहा है कि शायद बचा लेगी वो महगामा की सीट है और दीपिका पांडे शायद यहाँ से जीत जाए, शायद, मैं श्योर नहीं हूँ, ठीक है। तो मैक्सिमम जितनी सीटें हैं बाकी ये सारी सीटों पे हम लोग चर्चा कर चुके हैं और वोटिंग भी हो चुका है, ठीक है ना। इंटरेस्टिंग और जो बाकी की सीटें हैं उसमें आपका अब आ जाते हैं हम लोग उत्तरी छोटा नागपुर में। जमुआ का एक सीट इंटरेस्टिंग है, मैं जमुआ का थोड़ा सा कहानी आपको बता दूं, जमुआ में हुआ क्या है।
जमुआ में क्या कहानी हुआ है, एक मिनट। केदार हाजरा को इस बार जेएमएम ने टिकट दिया है और केदार हाजरा विधायक थे बीजेपी की टिकट से पिछली बार, ठीक है। और मंजू देवी ये कांग्रेस की प्रत्याशी हैं, ठीक है। ये जब ग्राउंड पे काम कर रही थी केदार हाजरा के विरोध में, तो ये कांग्रेस का झंडा लेकर के घर घर जा रही थी और अपना लोहा मनवा भी रही थी, ठीक है। और केदार हाजरा के खिलाफ बहुत वहाँ पे ग्राउंड पे नाराज़गी है, बहुत ज़्यादा। तो बीजेपी ने इस चीज़ को भापा और केदार हाजरा का टिकट कट कर दिया और मंजू देवी को अपने पाले में वो लेके आ गए, ठीक है। और केदार हाजरा का टिकट कटा, इन्होंने जेएमएम ज्वाइन किया, जेएमएम ने इनको टिकट दे दिया है। लेकिन इनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है केदार हाजरा के खिलाफ, सवर्ण समाज इससे काफ़ी नाराज़ है, ठीक है। बाकी समाज के लोग भी इनके बारे में नेगेटिव प्रतिक्रिया ही दे रहे हैं। और मंजू देवी जो कि कल कल तक कांग्रेसी थी, आज भाजपा में आ गई है। देखते हैं क्या इम्पैक्ट पड़ता है, लेकिन मुझे लगता है ये सीट जमुआ का बीजेपी निकाल लेगी। डेफिनेटली बीजेपी ये सीट यहाँ से जीत रही है, बाकी रिजल्ट बताएगा। Gande seat Kalpana Soren popular face है, तो मुझे लगता नहीं कि हारेंगी, ये सीट यहाँ से आराम से निकाल लेंगी। रिजवान अंसारी पहले यहाँ पे लड़ रहे थे, अगर वो लड़ते तो हो सकता है कुछ मुस्लिम वोट वो काटते, लेकिन अब वो जेएमएम के साथ है तो हंड्रेड परसेंट मुस्लिम वोट इनको मिल रहा है, तो फिर ये सीट आराम से ये लोग निकाल लेंगे। और फेस भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, अब इतना बड़ा फेस है कल्पना सोरेन, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये सीट यहाँ से ये आराम से निकालेंगे। बाकी देखिए गोमिया वगैरह ये सब जितनी सीटें हैं, बेरमो हो गया, गोमिया या फिर टुंडी, आपका डुमरी, जहाँ पे JAYRAMMAHTO का बहुत ज़्यादा असर है, बहुत ज़्यादा असर है, उन सभी सीटों पे आप इतिहास देख लीजिए, मैक्सिमम सीटें जो है वो जेएमएम और कांग्रेस के साथ पिछली बार गई थी। मतलब वहाँ पे अगर लॉस होगा तो जेएमएम या कांग्रेस को ही लॉस होगा, जहाँ जहाँ JAYRAMMAHTO बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, खास करके डुमरी, बेरमो, गोमिया, इन सब इलाकों में हंड्रेड परसेंट ये लोग जेएमएम को, कांग्रेस को डैमेज करेंगे। बाकी रिजल्ट क्या होगा ये देखने वाली बात होगी, बहुत ज़्यादा दिन अब है नहीं, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। बाकी आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। गोमिया से मुझे लगता नहीं है कि लंबोदर महतो हारेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, विधानसभा में भी लगातार मैंने इनको सवाल उठाते हुए देखा है। बाकी विकास कितना हुआ है नहीं हुआ ये तो गोमिया के लोग ही बता सकते हैं। हम लोगों को ये विजुअल लगते हैं। और आजसू पार्टी से सबसे अधिक एक्टिव अगर कोई विधायक है तो मुझे वो ये कैंडिडेट दिखता है, ठीक है, लंबोदर महतो। खुद सुदेश महतो भी उतना एक्टिव हमको नहीं लगते हैं। बेरमो, कुमार जयमंगल, रविंद्र कुमार पांडे और JAYRAMMAHTO, ठीक है ना। तो बहुत इंटरेस्टिंग फाइट है बेरमो का भी, बहुत इंटरेस्टिंग है। बोकारो में श्वेता सिंह को टिकट दिया है अंत समय में कांग्रेस ने, और बिरंची नारायण के बारे में भी वहाँ एंटी इनकम्बेंसी है, तो इनका सीट भी फंसा हुआ है। बाकी देखिए क्या होता है, हो सकता है कि बोकारो कांग्रेस निकाल ले।
चंदन कियारी, अमर बावरी को दिक्कत होगा नहीं, मुझे लगता है कि निकाल लेंगे, बाकी क्या होता है देखने वाली बात होगी, ठीक है। निरसा उरसा मुझे लगता है सब बीजेपी निकाल लेंगे, धनबाद से भी बीजेपी को दिक्कत नहीं होगा। ये सीट फिर अगेन इंपॉर्टेंट है झरिया, झरिया से पूर्णिमा नीरज सिंह और रागिनी सिंह, लगातार इनके बीच में बैटल चल रहा है, ठीक है। और पूर्णिमा नीरज सिंह ने लगातार वहाँ से जीत हासिल की है, लेकिन इस बार इस बार आसान नहीं होने वाला है। इस बार हो सकता है कि वहाँ की जनता रागिनी सिंह को मौका दे दे, ठीक है, हो सकता है। मुझे ज़्यादा चांस इस बार रागिनी सिंह का लग रहा है, बाकी देखते हैं क्या होता है। टुंडी अगेन हॉट सीट है, मथुरा प्रसाद, मोती महतो और विकास महतो, ये भी सीट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है। अब तीन लड़ रहे हैं, देखिए फ़ायदा किसको होता है। तीनों महतो कैंडिडेट हैं और तीनों अपने आप में उस क्षेत्र में काफ़ी पॉपुलर है। अब देखिए किसको क्या फ़ायदा वहाँ पे मिलता है, बहुत इंटरेस्टिंग है आपका टुंडी का भी। बाकी सीटों पे हम लोग फिर कभी चर्चा करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा बनने वाला है, ठीक है। इसीलिए अभी तक हम लोगों ने जितनी सीटों की बात की है, आप किस क्षेत्र से आते हैं, आपका क्या विचार है, आपको क्या लगता है, आप लोग भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जोहार।